दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live। दोस्तों आज हो चुका है 13 November 2021, तो आज की Bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर इस चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की पूरे Bihar ki Top news. दोस्तों आज सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अररिया में छठ में स्लीपर सेल द्वारा करीब 50 करोड़ नकली नोट खपाने को लेकर खुफिया और सीआईडी विभाग की ओर से गृह विभाग को सूचना दी गई थी। इसको लेकर सीमा क्षेत्र में तैनात एसएसबी और बीएसएफ के अलावा पुलिस प्रशासन को अलर्ट रहने को लेकर दिशा निर्देश जारी किया गया है। गृह मंत्रालय के द्वारा जारी निर्देश में कहा गया है कि नेपाल की खुली सीमा पर जवानों को विशेष अलर्ट रहना होगा। जानकारी के अनुसार जिला के करीब दर्जनों युवक नकली नोट खपाने की योजना में शामिल है। यह खासकर सिकटी प्रखंड के दो युवकों को इस साल फरवरी में एसएसबी के जवानों द्वारा नवासी हजार जाली नोट के साथ गिरफ्तार किया गया था। दोस्तों अब बात करते हैं कि एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कुछ साल पहले तक बैंकिंग, बीमा और पेंशन जैसी सुविधाओं का फायदा देश के कुछ खास और कम लोग ही उठा पाते थे। देश के आम नागरिकों, गरीब परिवारों, किसान, छोटे व्यापारियों, व्यवसायी, महिलाएं, दलित, वंचित और पिछड़े वर्ग के लिए ये सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो पाती थी। साथ ही बैंकिंग क्षेत्र में भी शाखाओं की कमी, कर्मचारियों की कमी और इंटरनेट कनेक्शन जैसी कई सारी कमियां मौजूद थी। गरीब और आम नागरिकों को मिलने वाली इन सुविधाओं पर इससे पहले ध्यान नहीं दिया गया था। दोस्तों अब बात करते हैं कि केंद्र के तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसान एक बार फिर से अपने आंदोलन को गति देने की कोशिश में जुट गए हैं। किसानों ने अब दिल्ली के संसद भवन का रुख करने का फैसला किया है। भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने शुक्रवार को कहा है कि सरकार को जगाने और अपनी बात मनवाने के लिए किसान 29 नवंबर को ट्रैक्टरों से संसद भवन जाएंगे। राकेश टिकैत ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि ट्रैक्टर भी वही है और किसान भी वही। इस बार गूंगी बहरी सरकार को जगाने और अपनी बात मनवाने के लिए किसान 29 नवंबर को ट्रैक्टरों से संसद भवन जाएंगे। दरअसल 29 नवंबर को किसान 500-500 ट्रैक्टर समेत गाजीपुर बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर से दिल्ली के संसद भवन के लिए रवाना होंगे। आगामी 26 नवंबर को किसान आंदोलन को शुरू हुए पूरे एक साल होने जा रहा है। संयुक्त किसान मोर्चा ने मंगलवार को कहा है कि केंद्र के तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन का एक साल पूरा होने के मौके पर 500 किसान हर दिन 29 नवंबर से शुरू हो रहे शीतकालीन सत्र के दौरान संसद तक शांतिपूर्ण ट्रैक्टर मार्च में हिस्सा लेंगे।
दोस्तों बात करते हैं कि 15 नवंबर को सीवान के पूर्व सांसद और मरहूम साहबुद्दीन की बड़ी बेटी हेरा साहब की शादी होने वाली है, जहां इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। मेहमानों के लिए लगभग पाँच एकड़ जमीन में व्यवस्था की जा रही है, जहां पिछले दस दिनों से लगातार काम चल रहा है। शादी की पूरी तैयारियां साहबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब की देखरेख में हो रही है, जहां इसमें देश और दुनिया के कई बड़े बड़े चेहरे को न्योता भेजा गया है। पंद्रह नवंबर को दोपहर बारह बजे से कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। जब पंद्रह नवंबर को साहबुद्दीन की बड़ी बेटी हेरा साहब की बारात उनके पैतृक गांव प्रतापपुर में आने वाली है। साहबुद्दीन के भांजे मोहम्मद नदीम ने बताया है कि वीआईपी हो या फिर आम, सभी अतिथियों के लिए, सभी मेहमानों के लिए एक समान खाने पीने की व्यवस्था हो रही है। शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के भोजन की अलग अलग व्यवस्था की गई है। पंद्रह नवंबर को दोपहर बारह बजे से खाना खिलाया जाएगा। जब भोजन बनाने के लिए Bihar के साथ साथ बंगाल और यूपी से कारीगर बुलाए गए हैं। सीवान के प्रतापपुर में स्थित साहबुद्दीन के पैतृक घर को शाही अंदाज में सजाया जा रहा है। जब वही ओसामा ने खुद Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह, अबू आजमी, बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान, संजय दत्त सहित अन्य कई वीआईपी को आमंत्रित किया है। दोस्तों बात करते हैं कि Bihar में कई ऐसे बेरोजगार युवक हैं जिन्हें किसी कारण बारहवीं पास करने के बाद भी नौकरी नहीं मिलती है। अगर आप भी बारहवीं पास कर चुके हैं तो फिर मुख्यमंत्री निश्चय एवं सहायता भत्ता योजना का लाभ उठा सकते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के स्टूडेंट के लिए ये बेरोजगारी भत्ता बहुत ही मददगार साबित हो सकता है। इस योजना के तहत स्टूडेंट को दो साल तक के लिए हर महीने एक हजार रुपये तक की राशि प्रदान की जाती है। तो आइए जानते हैं इस योजना का लाभ लेने के लिए पूरी प्रक्रिया क्या है और किसे लाभ मिल सकता है। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि इस योजना की शुरुआत दो अक्टूबर दो हज़ार सोलह को गांधी जयंती के मौके पर की गई थी। बीस से पच्चीस साल के बेरोजगार युवाओं को रोजगार तलाशने के दौरान प्रति माह एक हजार रुपये स्वयं सहायता भत्ता देने के लिए इस योजना का संचालन किया जा रहा है। स्टूडेंट को Bihar के ही किसी सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से बारहवीं कक्षा पास करनी होगी, लेकिन उसने उच्चतर शिक्षा प्राप्त नहीं की हो, यानी कि बारहवीं के बाद पढ़ाई नहीं की हो, जो वे इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं कि Bihar वासियों के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। जहां बार एनटीपीसी की तीसरी यूनिट से बिजली का उत्पादन शुरू हो गया है। जहां इस यूनिट की क्षमता 660 मेगावाट की है। इनमें से 401 मेगावाट बिजली Bihar को मुहैया कराई जाएगी। जहां इससे Bihar में हर घर बिजली अभियान को भी बल मिलेगा। जहां प्रदेश सरकार यानी कि Bihar सरकार ने खेतों तक सिंचाई सुविधा मुहैया कराने की घोषणा की है। इसके लिए जगह जगह बिजली आधारित ट्यूबवेल लगाए जा रहे हैं। जहां ऐसे में एनटीपीसी की बाढ़ इकाई से बिजली मिलने पर इस मुहिम में और तेजी आएगी। एनटीपीसी की तीसरी यूनिट से बिजली उत्पादन का लंबे समय से इंतजार था, जो अब जाकर पूरा हुआ है।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar में सातवें चरण के पंचायत चुनाव को लेकर उम्मीदवारों द्वारा किया जा रहा प्रचार आज बंद हो जाएगा। जहां इस चरण के लिए 15 नवंबर को मतदान होगा। यह राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार सातवें चरण में सैंतीस जिलों के तिरसठ प्रखंडों में मतदान होगा। इस चरण में सर्वाधिक प्रखंडों में एक साथ चुनाव कराने की प्रक्रिया निर्धारित की गई है। छठ महापर्व के समापन के बाद प्रशासन एक बार फिर से त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराने में जुट जाएगा। यह आयोग के अनुसार पंचायत चुनाव के सातवें चरण को लेकर सैंतीस जिलों में कुल बारह हजार सात सौ छियासी मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इस चरण में बहत्तर लाख पचासी हजार पाँच सौ नवासी मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे, जहां इसमें अड़तीस लाख चौंतीस हजार पुरुष और चौंतीस लाख पचास हजार चार सौ छत्तीस महिला मतदाता और दो सौ बहत्तर अन्य मतदाता शामिल है। सातवें चरण में कुल सत्ताईस हजार सात सौ तीस सीटों के लिए चुनाव होगा। इनमें ग्राम पंचायत सदस्य के बारह हजार दो सौ बहत्तर, मुखिया के नौ सौ चार, पंचायत समिति सदस्य के बारह सौ पैंतालीस, जिला परिषद सदस्य के एक सौ पैंतीस, सरपंच के नौ सौ चार एवं पंच के बारह हजार दो सौ बहत्तर सीटें शामिल है। दोस्तों, बात करते हैं कि त्योहारों पर तेजी दिखाने के बाद अब खाद्य तेलों के भाव में कुछ नरमी आई है। यह रिफाइंड का भाव दस रुपये प्रति लीटर नीचे आया है। यह सरसों तेल में भी पाँच से दस रुपये प्रति लीटर तक राहत मिली है। त्योहारों पर उबाल लेने के बाद अब खाद्य तेलों में कुछ नरमी आई है। यह सोया रिफाइंड का भाव एक सौ पचपन रुपये प्रति लीटर पर था, जो अब एक सौ पैंतालीस रुपये प्रति लीटर पर आ गया है। यह इसी तरीके से सरसों का तेल न्यूनतम एक सौ पंचानवे प्रति लीटर पर था, जो अब एक सौ पचासी रुपये प्रति लीटर पर आ गया है। यह इसका भी न्यूनतम भाव दस रुपये प्रति लीटर कम हुआ है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि Bihar के शहरों में जमीन की खरीदारी करने वाले लोगों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक पटना समेत Bihar के पांच शहरों में जमीन की कीमत आसमान छू रही है। इन शहरों में ज़्यादातर लोग घर बनाने के लिए ज़मीन खरीद रहे हैं। खबर के अनुसार Bihar के पटना, भागलपुर, गया, मुजफ्फरपुर और Bihar शरीफ में ज़मीन की कीमत आसमान छू रही है। इन शहरों में शहरीकरण तेजी के साथ बढ़ रहा है, जिसके कारण ज़मीन की कीमत में भी लगातार वृद्धि देखी जा रही है। स्मार्ट सिटी में शामिल होने के बाद भागलपुर, मुजफ्फरपुर और Bihar शरीफ में ज़मीन की कीमत तेजी के साथ बढ़ी है। भागलपुर के शहरी इलाकों में ज़मीन की औसत कीमत 40 से 50 लाख के आसपास है। वहीं मुजफ्फरपुर और Bihar शरीफ में भी ज़मीन की औसत कीमत 30 से 45 लाख के आसपास है। अगर बात राजधानी पटना की करें तो फिर पटना में ज़मीन की औसत कीमत 50 लाख के आसपास है। दोस्तों, बात करते हैं कि कंगना रनौत की भारत की आज़ादी को भीख बताने पर काफ़ी विवाद खड़ा होता दिखाई दे रहा है। इसी बयान के चलते कंगना रनौत के खिलाफ एक शिकायत भी दर्ज कराई गई है। जहां वहीं अब कांग्रेस और शिवसेना ने भी कंगना के खिलाफ कड़ा कार्रवाई की मांग की है। यह शिवसेना नेता नीलम गौरे ने कहा है कि अभिनेत्री कंगना रनौत पर भारत की आज़ादी को भीख बताने के लिए देशद्रोह का मुकदमा दर्ज होना चाहिए तथा उनका पद्मश्री पुरस्कार भी वापस ले लेना चाहिए। दरअसल अभिनेत्री कंगना रनौत ने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया है कि भारत को उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी नहीं बल्कि भीख मिली थी और हमें असली आज़ादी तो दो हज़ार में मिली है। यह शिवसेना नेता ने कहा है कि उनकी टिप्पणियों के लिए उन पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज होना चाहिए, उनका पद्म पुरस्कार भी वापस ले लेना चाहिए। वहीं कांग्रेस ने कंगना रनौत के बयान को लेकर निशाना साधा है और कहा है कि यह देशद्रोह है और इसके लिए कंगना रनौत से पद्मश्री सम्मान वापस लिया जाना चाहिए। दोस्तों बात करते हैं कि कुछ साल पहले एक हज़ार रुपये के नोट को बंद करके दो हज़ार रुपये का नोट आ गया है। हो सकता है कि आपने सबसे बड़ा नोट दो हज़ार रुपये का ही देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इससे पहले दस हज़ार रुपये तक का नोट भी छप चुका है। जहाँ अब कुछ लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि क्या अभी भी दस हज़ार रुपये का नोट छापा जा सकता है। इसके अलावा हम आपको बताते हैं कि जब पहले दस हज़ार रुपये का नोट छापा गया था तो वे कितने दिन तक चले थे और उन्हें कब बंद कर दिया गया। दस हज़ार रुपये के नोट के बारे में जानने से पहले आपको बता दूं कि आखिर नोट कब छापे जाते हैं। तो भले ही सरकार के पास नोट छापने का अधिकार होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वे जब चाहे तब नोट छाप दे या कितने भी नोट छाप दिए जाए। ऐसा करने से अर्थव्यवस्था गड़बड़ा जाएगी, इससे वहां की करेंसी की कीमत काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है और महंगाई की रेट भी काफ़ी बढ़ जाती है। यह सरकार और आरबीआई जीडीपी विकास दर, राजकोषीय घाटा आदि के आधार पर तय करते हैं कि आखिर कितनी बढ़ोतरी होनी चाहिए। तो आरबीआई 1956 से करेंसी नोट छापने के लिए मिनिमम रिजर्व सिस्टम के तहत करेंसी की छपाई करता है। जी हाँ, भारतीय रिजर्व बैंक ने साल 1938 में सबसे बड़ा नोट दस हज़ार रुपये का छापा था। जी हाँ, साल 1938 में सबसे बड़ा नोट दस हज़ार रुपये का नोट छापा था सबसे पहले। हालांकि जनवरी 1946 में इसे विमुद्रीकृत कर दिया गया। जी हाँ, इसके बाद साल उन्नीस सौ चौवन में दस हज़ार रुपये के नोट फिर से छापे जाने लगे और फिर इन नोटों को 1978 में विमुद्रीकृत कर दिया गया। दोस्तों बात करते हैं कि सरदार पटेल की जिन्ना से तुलना को लेकर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि ए I am I am के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि कोई अंगूठा छाप उन्हें कुछ लिख कर दे देता है और वे बोल देते हैं, उन्हें इतिहास नहीं पता है। भारत के टुकड़े जिन्ना ने कराए हैं, ये अखिलेश नहीं जानते हैं क्या? ओवैसी ने देश के बंटवारे के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने अखिलेश पर हमला बोलते हुए कहा है कि उन्हें देश का इतिहास नहीं पता, वे तोते की तरह रट लेते हैं और फिर बोल देते हैं। आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने इकतीस अक्टूबर को मोहम्मद अली जिन्ना की भारत की आज़ादी के लिए उनके योगदान की सराहना की थी। जय समाजवादी प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा था कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना ने एक ही संस्थान से पढ़ाई की है और बैरिस्टर बने हैं और भारत की आज़ादी के लिए किसी भी संघर्ष से पीछे नहीं हटे। दोस्तों बात करते हैं कि Bihar में राज्यपाल फागू चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। राज्यपाल फागू चौहान कल पीएम आवास पहुंचे, जहां उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से शिष्टाचार मुलाकात की। दोनों के बीच Bihar को लेकर भी चर्चाएं हुई है। पीएमओ ने दोनों की मुलाकात की तस्वीर ट्विटर पर शेयर की है। आपको बता दें कि कल राष्ट्रपति भवन में राज्यपालों और उपराज्यपालों के इक्यानवे सम्मेलन का आयोजन किया गया था।
इस मौके पर सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यपाल और उपराज्यपाल कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनने पहुंचे। जब Bihar के राज्यपाल फागू चौहान भी सम्मेलन में शामिल होने पहुंचे थे। जहाँ इसके अलावा उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने भी इस सम्मेलन में हिस्सा लिया। दोस्तों बात करते हैं कि यदि आप पश्चिम बंगाल के हावड़ा रेलवे स्टेशन पर जाते हैं तो फिर यहाँ आपको एक ऐसी चाय की दुकान मिलेगी जो आजकल काफ़ी फेमस हो गई है। यह वजह है इस दुकान का नाम और उसे चलाने वाली लड़की। दरअसल एमए पास टुकटुकी दास ने अपनी दुकान का नाम एमए इंग्लिश चाय वाली रखा है, जो लोगों को काफ़ी पसंद भी आ रहा है। जहाँ टुकटुकी दास सोशल मीडिया पर काफ़ी लोकप्रिय हो गई है। टुकटुकी दास ने अंग्रेजी में एमए किया है, लेकिन जब काफ़ी प्रयासों के बाद भी नौकरी नहीं मिली तो उन्होंने चाय की दुकान शुरू करने का फैसला किया। टुकटुकी ने उत्तर चौबीस परगना के हावड़ा स्टेशन पर चाय की दुकान खोली, जिसका नाम उन्होंने रखा एमए इंग्लिश चाय वाली। जब दुकान के इस यूनिक नाम के चलते धीरे धीरे वे काफ़ी फेमस भी हो गई। स्थानीय मीडिया ने भी उनकी कहानी प्रकाशित की। जहाँ टुकटुकी ने कहा है कि मुझे लगा है कि कोई भी काम छोटा नहीं होता और इसलिए मैंने एम ए चाय वाला की तरह अपनी चाय की दुकान खोली। शुरुआत में जगह मिलना मुश्किल था, लेकिन बाद में इसे ढूंढने में कामयाब रही। अब मैं चाय नाश्ता बेच रही हूँ, चूँकि मेरे पास एमए की डिग्री है, इसलिए मैंने दुकान का नाम इस तरह रखा है। टुकटुकी दास अपना यूट्यूब चैनल भी चलाती है, जहां उनके कई वीडियो वायरल हो चुके हैं। उन्होंने कहा है कि जब से मैं वायरल हुई हूं तब से बहुत लोग मिलने आते हैं। दोस्तों Bihar में शराबबंदी को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और राष्ट्रीय जनता दल को नसीहत देते हुए कहा था कि शराबबंदी को सफल बनाने का जिम्मा विपक्ष के लोगों पर भी है। नीतीश कुमार ने कहा था कि Bihar में अगर जहरीली शराब से मौत हो रही है और कहीं शराब माफिया एक्टिव हैं तो उसे रोकना केवल सरकार का काम नहीं बल्कि विपक्ष को भी इसमें पहल करनी चाहिए। नीतीश कुमार की यही बात नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अब स्वीकार कर ली है। जहां तेजस्वी यादव के निर्देश पर आरजेडी के नेताओं की एक टीम बनाई गई है जो गोपालगंज में जहरीली शराब से हुई मौतों की जांच करेगी। गोपालगंज जहरीली शराब कांड की जांच के लिए आरजेडी ने जो टीम बनाई है उनकी अध्यक्षता पूर्व विधायक शिवचंद्र राम को सौंपी गई है। इसके अलावा इस टीम में पूर्व विधायक रियाजुल हक राजू, विधायक राजेश कुशवाहा और विधायक प्रेम शंकर प्रसाद शामिल है। आरजेडी की ये टीम घटनास्थल पर जाकर सभी चीजों का मुआयना करेगी। जांच की रिपोर्ट सात दिनों के अंदर पार्टी के प्रदेश कार्यालय में सौंपी जानी है। जहां जांच से लेकर पार्टी ऑफिस में रिपोर्ट सौंपने का जिम्मा कार्यालय समन्वय पर होगा। आपको बता दें कि बीते 3 नवंबर को गोपालगंज जिले के मोहम्मदपुर में जहरीली शराब कांड का मामला सामने आया था, जहां इसमें तेरह लोगों की जान चली गई थी। जहां तब से लेकर विपक्ष सरकार पर लगातार लगातार हमलावर जारी है। जहां सोमवार को जनता दरबार के बाद नीतीश कुमार ने विपक्ष पर भी निशाना साधा था।
दोस्तों, सूर्य को आदर देने के साथ ही छठ महापर्व संपन्न हुआ, लेकिन इस साल कई घरों में इस महापर्व के दिन मातम छा गया। Bihar में छठ के दिन डूबने से करीब 35 लोगों की जान चली गई। इसके अलावा और भी कई लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार डूबकर मरने वालों में सासाराम के दो, बेगूसराय के तीन, सारण के दो, गया के दो और सीवान, Bihar शरीफ, बक्सर के एक एक लोग शामिल है। इधर उत्तर Bihar में नौ लोगों की डूबने से जान गई है। समस्तीपुर में चार लोग डूबे, जिनमें से तीन ने दम तोड़ दिया। वहीं बेतिया में पांच लोग डूबे और एक की जान चली गई। जब कोसी सीमांचल और पूर्व Bihar में छठ के दौरान डूबने से चौदह से अधिक लोगों की जान चली गई। मरने वालों में सहरसा के चार, खगड़िया के चार, सुपौल और लखीसराय के दो दो, मधेपुरा, पूर्णिया और भागलपुर में एक एक व्यक्ति शामिल है। इनमें से कई जिलों में लोगों ने मौत के जिम्मेदार प्रशासन को ठहराते हुए जबरदस्त बवाल काटा। दोस्तों, देश की आज़ादी को लेकर अपने विवादास्पद बयान के बाद फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत Bihar में भी निशाने पर है। जहां उनके बयान पर अब लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य भड़क गई है। जहां रोहिणी आचार्य ने ट्वीट करते हुए कंगना रनौत को फर्जी झांसी की रानी और फिर देशद्रोही करार दे दिया है। जहां कंगना रनौत ने एक टीवी कार्यक्रम में देश की आज़ादी पर टिप्पणी करते हुए कहा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जो आज़ादी मिली थी वह भीख में मिली थी, असली आज़ादी 2014 में मिली थी। इसके बाद रोहिणी आचार्य ने कंगना को निशाने पर लेते हुए लिखा है कि शहीदों की जान जिसे भीख लगती है, फर्जी झांसी की रानी तू देशद्रोही लगती है। जहां रोहिणी आचार्य पहले भी कंगना के खिलाफ आक्रामक बयान देती रही है। जहां इसी साल यानी कि 2021 में ही मई महीने में रोहिणी आचार्य ने ट्वीट करते हुए कंगना रनौत को आंख से अंधी और दिमाग से पैदल कहा था। जब कोविड की दूसरी लहर के दौरान गंगा में मिली लाशों वाले वीडियो को कंगना रनौत ने नाइजीरिया का बताया था। इसके बाद रोहिणी उन पर भड़क गई। तब लालू की बेटी रोहिणी ने कहा था कि अपने फकीरा को बचाने के लिए फर्जी झांसी की रानी झूठ बोल रही है। रोहिणी आचार्य सिंगापुर में रहती है, लेकिन वे देश और खासकर Bihar की राजनीति पर नज़दीकी से नज़र रखती है, जहां हर प्रमुख राजनीतिक घटनाक्रम पर उनकी टिप्पणी जरूर सामने आती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक बार फिर से बीजेपी और आरएसएस पर जमकर निशाना साधा। राहुल गांधी ने कहा है कि हिंदू और हिंदुत्व अलग-अलग है, हिंदू और हिंदुत्व एक नहीं है। जहां उन्होंने कहा है कि आरएसएस और बीजेपी की विचारधारा नफरत भरी है। राहुल गांधी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पार्टी के डिजिटल अभियान जग जागरण अभियान के शुभारंभ किया। कार्यक्रम के दौरान राहुल गांधी ने कहा है कि आज हम माने या ना माने, आरएसएस और बीजेपी की नफरत भरी विचारधारा कांग्रेस पार्टी की प्रेममयी स्नेही और राष्ट्रवादी विचारधारा पर भारी पड़ गई है, क्योंकि हमने इसे अपने लोगों के बीच आक्रामक रूप से प्रचारित नहीं किया है। हमें इसे स्वीकार करना ही होगा, लेकिन हमारी विचारधारा जिंदा है, जीवंत है। राहुल गांधी ने कहा है कि हिंदुस्तान में दो विचारधाराएं हैं, एक कांग्रेस पार्टी की और एक आरएसएस की। आज के हिंदुस्तान में बीजेपी और आरएसएस ने नफरत फैला दी है और कांग्रेस की विचारधारा जोड़ने, भाईचारे और प्यार की है।
आपको बता दें कि राहुल गांधी का ये बयान ऐसे वक्त में आया है जब हिंदू और हिंदुत्व पर टिप्पणी करने को लेकर कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद और राशिद अलवी पर बीजेपी हमलावर हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा है कि इस वक्त देश के साथ साथ उत्तर प्रदेश चुनाव में महंगाई और रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है। किसान मांग कर रहे हैं कि उनकी आय कब दोगुनी होगी। तीनों कृषि कानून वापस लेने की भी उनकी मांग है और ये सभी मुद्दे प्रमुख बने रहेंगे। उन्होंने दावा किया है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी क्षेत्रीय दलों के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है और ये सरकार बनाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं कि गोपालगंज जिले के मोहम्मदपुर में जहरीली शराब कांड मामले में पप्पू यादव के बाद अब एलजेपी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान भी पहुंच गए। इस दौरान पीड़ित परिजनों से मिलकर उन्हें संतावना दिया। जहरीली शराब कांड में मरने वाले ज्यादातर लोग परिवार में इकलौते ही कमाने वाले लोग थे, जहां उनके जाने से परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। मृतक के परिजनों का आरोप है कि शराबबंदी के बाद भी मोहम्मदपुर में खुलेआम शराब की बिक्री होती थी। जहां इलाके में लोगों के द्वारा कई बार शिकायत भी की गई थी, इसके बावजूद भी इसके पुलिस द्वारा समय रहते कोई कार्रवाई नहीं की गई। जहरीली शराब से इतनी मौतों के बाद पुलिस के द्वारा छापेमारी की जा रही है और लोगों की गिरफ्तारी की जा रही है। पीड़ित परिजनों से बात करते हुए ही चिराग पासवान ने सरकार से मांग की है कि सभी मृतकों के परिजनों को 25-25 लाख की आर्थिक सहायता दी जाए और साथ ही प्रत्येक परिवार से एक-एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी भी देने की मांग की है। दोस्तों, बात करते हैं कि बाजार में ऊपर से चमकने वाली सब्जियों से लोगों को सावधान होने की ज़रूरत है। ऐसा इसीलिए कहा जा रहा है कि बिहार के सीमांचल सहित बिहार के कई जिलों के बाजारों में खतरनाक रासायनिक रंगों के हरी सब्जियां बेधड़क बिक रही है। ऐसा इसीलिए कहा जा रहा है कि बिहार के सीमांचल सहित बिहार के कई जिलों के बाजारों में खतरनाक रासायनिक रंगों से रंगीन सब्जियां बेधड़क बिक रही है। ऐसी सब्जियों के खाने से लोगों में कई तरह की बीमारियां हो सकती है। सब्जियों को मंडी में हर दिन रंगा जाता है, जहां इसके बाद इसकी बिक्री की जाती है। आज की सुबह भी सब्जी पट्टी के दुकानों में खीरा, करेला, कागजी नींबू, भिंडी आदि सब्जियों में चमक लाने के लिए रासायनिक रंगों का प्रयोग करके बासी सब्जियों को ताज़ा करके उसे थोड़ी सस्ती कीमत में बेचा गया है। यह सब्जियों में इतनी चमक कैसे आई है, इस सवाल का जवाब दुकानदारों ने नहीं दिया है। दुकानदार हर दिन सब्जियों को रंगने के लिए सुबह में मेलाकाइट ग्रीन नामक खतरनाक केमिकल का प्रयोग करते हैं। जहां एक व्यापारी ने नाम नहीं छापने की शर्त पर बताया है कि ग्राहकों को चमक वाली सब्जी ही पसंद आती है। ग्राहकों की पसंद को देखते हुए सब्जियों को रंगा जाता है। थोड़ा सा रंग से ही एक टोकरी सब्जियां रंग दी जाती है, जिसे ग्राहक बड़े ही चाव से खरीदते हैं। इसीलिए हरी सब्जियों का चटक रंग देखकर आप खुश मत होइए। जहाँ लाल सेब और संतरे के रंग के पीलेपन पर बहुत गदगद होने की जरूरत नहीं है। यह सब्जियों एवं फलों के चटक रंग आपको भ्रमित करने वाले भी हो सकते हैं। ऐसा ना हो कि बिना परखे आप इस रंगों को देखकर ही सब्जी अथवा फल खरीद लें और ये आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाया जाए।
क्योंकि आजकल बड़े पैमाने पर सब्जियों, फलों एवं दालों को बेचने के लिए सिंथेटिक रंग का इस्तेमाल किया जा, जाता है। सब्जियों को रंगने का गोरख धंधा Bihar के कई जिलों में बड़े पैमाने पर चल रहा है। बासी सब्जी भी ताज़ा दिखने के लिए दुकानदार अक्सर ऐसा काम करते हैं। ये लोगों के स्वास्थ्य के लिए खिलवाड़ है। जब थोड़े से लाभ के लिए सब्जियों को हरे रंग से रंग कर दिखाया जाता है, मगर इसका दुष्परिणाम इन्हें नज़र नहीं आता। इससे लोगों को सचेत रहने की ज़रूरत है। हरी सब्जी खरीदते समय इस बात का अवश्य ध्यान दें कि कहीं आप जो सब्जी ले रहे हैं वह हरे रंग से तो नहीं रंगी हुई है। जी हाँ, चिकित्सक डॉक्टर आलोक ने बताया है कि बाजार में बिक रही सब्जियों की चमक देखकर उसे कभी ना खरीदें। इस चमक के पीछे कई बीमारियां भी छुपी हुई है। जी हाँ, प्रतिदिन तरोताज़ा सब्जी खरीदकर घर में अच्छे से गर्म पानी से धोकर उसे बनाने के बाद ही खाने में प्रयोग करें, ताकि पानी में धोने के कारण रासायनिक रंग और केमिकल उससे निकल जाए। ऐसी सब्जियों से लोगों को कैंसर और पेट की कई बीमारियां भी हो सकती है। दोस्तों, बात करते हैं कि Bihar के विद्यालय में गुणात्मक सुधार लाने में जुटी सरकार द्वारा अब स्वच्छता पर खासा ध्यान दिया जा रहा है। चालू शैक्षणिक सत्र से स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार योजना को प्रभावी तरीके से लागू किया जा रहा है। इस योजना के तहत प्रत्येक साल 60 विद्यालयों को पुरस्कृत किया जाएगा। इनमें 30 प्रारंभिक विद्यालय और 30 माध्यमिक विद्यालय होंगे। चयनित विद्यालयों को Bihar दिवस के अवसर पर प्रशस्ति पत्र एवं दस दस हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। इसके अलावा तीन सबसे अच्छे विद्यालयों को विशेष प्रशंसा पुरस्कार के लिए चुना जाएगा और उन्हें पचास हजार रुपए की नगद राशि दी जाएगी। चौदह नवंबर से स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार योजना में शामिल होने के लिए सभी अस्सी हजार सरकारी विद्यालय अपनी दावेदारी पेश करेंगे। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से पहले ही पूरा शेड्यूल और समय सीमा निर्धारित कर दिया है। दोस्तों, बात करते हैं कि Bihar और यूपी से लौट रहे ट्रेनों में छठ की वजह से रिजर्वेशन का इतना दबाव है कि बड़ी संख्या में यात्रियों को सीटें नहीं मिल पाई है। जहां ऐसे में साउथ Bihar एक्सप्रेस दुर्गा छपरा समेत Bihar और यूपी से आने वाली ट्रेनों में यात्रियों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। स्थिति यह है कि बैठने के लिए सीट तो मिलना दूर की बात है, जनरल डब्बों में खड़े होने के लिए भी जगह नहीं बची है। और तो और बाथरूम के पास सीट के नीचे और फर्श पर भी लोग खड़े होकर और बैठकर सफर कर रहे हैं। जहाँ ट्रेन के भीतर जो जहां फंसा हुआ है वहीं पर घंटों बिताने के लिए मजबूर हैं। लंबे सफर के यात्रियों को नीचे सोने की जगह भी नहीं मिल पाई। दरअसल Bihar और यूपी से लौट रही ट्रेनों में छठ की वजह से रिजर्वेशन का इतना दबाव है कि बड़ी संख्या में यात्रियों को सीटें नहीं मिल पाई है। ऐसे में साउथ Bihar एक्सप्रेस दुर्ग छपरा समेत Bihar और यूपी से आने वाली ट्रेनों में यात्रियों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रेलवे ने छठ पूजा के लिए दो स्पेशल ट्रेनें यात्रियों को दी थी, लेकिन यात्रियों की भीड़ के आगे ये नाकाफी साबित हुई। इसके अलावा दो ट्रेनें नियमित रूप से Bihar के रास्ते चल रही है। इसके बाद भी यात्रियों का सफर मुश्किल से भरा है।
दोस्तों बात करते हैं कि बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत अपने आज़ादी वाले बयान को लेकर विवादों में घिर गई है। विपक्ष लगातार उन पर हमलावर है और मांग उठा रही है कि राष्ट्रपति उनसे पद्मश्री सम्मान वापस लें। इसी बीच Bihar के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी की बहू दीपा मांझी ने कंगना रनौत पर तीखा हमला बोला है। दीपा मांझी ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि ई कंगना रनौत के पता नहीं है कि एकरा जैसन कलमुही के हमने बिहारी गोबर पाथे लायक नहीं बूझते हैं। पद्म सम्मान मिल गया तो शहीदों को ही अपमानित करने लगे। दीपा मांझी ने आगे कंगना रनौत को देशद्रोही बताया और चुनौती दी है कि अगर उन्होंने जो बयान दिया है वो Bihar में दिया होता तो उनके मुंह को कीचड़ में डुबो दिया गया होता। इसी के साथ आगे ट्वीट में दीपा मांझी ने कंगना रनौत को लतखोर और सुपर्णखा की बहन कंगना तक कह दिया। दोस्तों बात करते हैं कि Bihar में तो वैसे ठंड हर साल अनुमान से अधिक तो होता ही है, लेकिन इस साल ठंड शायद कुछ कुछ पड़ने वाली है। जब मौसम विभाग के अनुसार इस साल शायद लोगों को कड़ाके की ठंड से थोड़ी सी राहत मिल सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना की ओर से बताया गया है कि अभी Bihar में शुष्क मौसम बना हुआ है, उत्तरी पश्चिमी हवाओं का प्रभाव है, लेकिन निकट भविष्य में पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के आसार नहीं है। इस वजह से ठंड में अत्यधिक बढ़ोतरी की भी संभावना नहीं है। यह एक से दो डिग्री न्यूनतम तापमान भले ही नीचे आ सकता है, लेकिन दिन में अच्छी धूप खिलेगी। मौसम विभाग के अनुसार नवंबर महीने में दो से तीन पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता रहती है। ये पर्वतीय इलाके में बर्फबारी की वजह से बनती है। उत्तरी पश्चिमी हवाएं बर्फबारी की वजह से Bihar सहित देश के अन्य हिस्सों में ठंड बढ़ाती है। आपको बता दें कि इस साल ठंड का अब तक असर देखने को नहीं मिला है। जहाँ छठ जैसे महापर्व पर लोगों के शरीर पर सुबह या फिर शाम स्वेटर देखने को मिलती थी, लेकिन शहरों से लेकर गाँव तक गर्म कपड़े दिखाई अब तक नहीं दिए हैं। वहीं कोहरे की बात करें तो कुछ शहरों में हल्की धुंध दिख रही है, लेकिन कुछ ज़्यादा इसका प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है। यह धूप भी अच्छी खासी देखने को मिल रही है, जो तापमान को संतुलित कर रखा है। दोस्तों अब बात करते हैं कि अगर आप पेंशनर की कैटेगरी में आते हैं तो लाइफ सर्टिफिकेट देने के लिए आपके पास 20 दिन से भी कम का समय बचा है। जब पेंशनर को बिना रुकावट पेंशन पाने के लिए हर साल 30 नवंबर तक अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होता है। लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने से ही पता चलता है कि पेंशन पाने वाला व्यक्ति जीवित है या नहीं। सरकार के मिशन डिजिटल इंडिया के प्रयासों से अब जीवन प्रमाण पत्र जमा करने के लिए आपको बैंक या पोस्ट ऑफिस जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ ये काम अब आप अपनी सहूलियत से घर बैठे भी कर सकते हैं। हम आपको खास तौर पर उन विकल्पों के बारे में बता रहे हैं जिनके जरिए आप अपना लाइफ सर्टिफिकेट आसानी से जमा कर सकते हैं, यानी कि जीवन प्रमाण पत्र आसानी से जमा कर सकते हैं। आपको अपने पास Aadhaar card, registered mobile number, pension प्रकार पीपीओ यानी कि पेंशन पे ऑर्डर नंबर, पेंशन का खाता नंबर जैसे ज़रूरी चीज़ें तैयार रखनी होगी, ताकि एजेंट या पोस्टमैन के आने पर आप डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट बिना मुश्किल के जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए आपका आधार कार्ड नंबर पेंशन देने वाली एजेंसी यानी कि बैंक या फिर पोस्ट ऑफिस के पास रजिस्टर्ड होना जरूरी है।
दोस्तों, Bihar के बक्सर जिले में इसी महीने एक खास उत्सव होने वाला है। धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व वाला पाँच दिनों का ये मेला एक तरह से देसी अंदाज वाला फूड फेस्टिवल है। इसमें पाँच दिनों तक अलग अलग बिल्कुल देसी भोजन लोग ग्रहण करते हैं। भारतीय संस्कृति के अनुरूप इस मेले में हर रोज भोजन ग्रहण करने से पहले लोग गंगा नदी और पवित्र सरोवरों में स्नान करते हैं और पूजा उपासना करते हैं। भोजन को प्रसाद के तौर पर ग्रहण किया जाता है। बक्सर के पाँच दिवसीय पंचकोसी मेले को लोक कथाओं में भगवान श्री राम से जोड़ा जाता है। अब जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के एक प्रोफेसर ने इस मेले के सांस्कृतिक पक्ष को उजागर करते हुए एक किताब भी लिख दी है। दोस्तों, बात करते हैं कि समस्तीपुर जिले के सराय रंजन थाना क्षेत्र में भी जहरीली शराब का कहर पहुंच गया है। जहरीली शराब पीने से एक व्यक्ति की जान चली गई, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से बीमार हो गया है। जब बीमार व्यक्ति का सदर अस्पताल में इलाज कराया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार 10 नवंबर की रात सराय रंजन थाने के नरघोगी पंचायत के खैरन वन टोली में तीन लोगों ने शराब पी थी, जिसमें से एक की तबीयत बिगड़ने के बाद जान चली गई, दूसरे को सदर हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। जहरीली शराब से मौत मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया है। जब पुलिस गांव में पहुंचकर मामले की जांच में जुट गई है। दोस्तों, बात करते हैं कि Bihar में नीतीश सरकार के दो मंत्री ऐसे हैं जिन्हें Bihar सरकार से सैलरी तो मिल ही रही है, साथ ही संसद से पेंशन भी मिल रही है। ये जानकारी आईटीआई में सामने आया है। दरअसल Bihar के कई ऐसे नेता हैं जो कभी संसद के सदस्य रहे हैं और अब पूर्व सदस्य के तौर पर पेंशन ले रहे हैं। इनमें नीतीश सरकार के दो मंत्रियों का नाम भी शामिल है। ये मंत्री है खान एवं भूतत्व मंत्री जनक राम और उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन। जी Bihar के आरटीआई एक्टिविस्ट शिव प्रकाश राय ने इस संबंध में केंद्र सरकार से जानकारी मांगी थी, जिसके बाद 12 अक्टूबर 2021 को सामने आई इस लिस्ट में Bihar सरकार के दो मंत्रियों के नाम पेंशन पाने वालों की लिस्ट में है। यह जनक राम और सैयद शाहनवाज हुसैन के अलावा Bihar विधान परिषद के वर्तमान सदस्य डॉक्टर संजय जायसवाल और उपेंद्र कुशवाहा को भी पेंशन मिल रही है, जो लोकसभा के पूर्व सदस्य रह चुके हैं। दोस्तों, बात करते हैं कि जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने कहा है कि Bihar में शराबबंदी कानून को लागू कराने में Bihar सरकार पूरी तरीके से विफल है। पुलिस के संरक्षण में खुलेआम जहरीली शराब बिक रही है। Bihar में जहरीली शराब से 150 से अधिक लोगों की जान चली गई और पूरे मामले में कार्रवाई के नाम पर सरकार खानापूर्ति कर रही है। शराब माफिया नेता और अधिकारी के संरक्षण में मौज काट रहे हैं। पूर्व सांसद पप्पू यादव ने गुरुवार को पूर्णिया में पत्रकारों से मुखातिब होते हुए सरकार पर निशाना साधा है। पप्पू यादव ने कहा है कि छोटे पुलिस पदाधिकारियों को सस्पेंड करके कार्रवाई के नाम पर सरकार खानापूर्ति कर रही है। इधर Bihar में विधि व्यवस्था भी चौपट हो गई है। हर तरफ अपराधियों का तांडव है। शहर में भूमाफिया हावी है। जबरन लोगों की जमीन पर कब्जा किया जा रहा है। पुलिस प्रशासन की मदद से जमीन कब्जा का खेल भी चल रहा है। जो जमीन मालिक Bihar से बाहर रहते हैं उनकी जमीन पर भूमाफिया यानी कि जमीन माफिया अपराधियों एवं पुलिस से मिलकर जमीन पर कब्जा कर रहे हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती पर उनकी उपलब्धियां गिनाई। जय नीतीश कुमार ने कहा है कि नई पीढ़ी के लिए ये जानना जरूरी है कि देश किस तरीके से आज़ाद हुआ है, किताबों के माध्यम से ये बात पहुंचानी जरूरी है। नीतीश कुमार ने कहा है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का देश की आज़ादी में बड़ा योगदान रहा। आज़ादी के बाद देश के विभाजन के बाद जो स्थिति उत्पन्न हुई उसे सामान्य बनाने में मौलाना आज़ाद का काफ़ी योगदान था। इसके बाद जब आज़ादी मिली और दो हिस्सों में देश बढ़ गया तो उस समय बुरा हाल हो गया था। जब अल्पसंख्यक समाज के लोग पलायन करने लगे थे तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने ही कहा था कि ये देश आपका है, यहाँ से क्यों जा रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि Bihar देश का पहला राज्य है जिसने सबसे पहले देश के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती पर वृहद स्तर पर शिक्षा दिवस कार्यक्रम का आयोजन शुरू किया। जब उनकी सरकार अस्तित्व में आई तब उन्होंने इस आयोजनों को आरंभ किया था। इस बारे में उन्होंने केंद्र सरकार को पत्र भी लिखा था। इसके बाद राष्ट्रीय स्तर पर मौलाना आज़ाद की जयंती पर शिक्षा दिवस कार्यक्रम का आयोजन होने लगा। आगे नीतीश कुमार ने कहा कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का देश की आज़ादी में काफ़ी योगदान रहा। देश के पहले शिक्षा मंत्री के रूप में उन्होंने काफ़ी काम किया है। Bihar में हम लोगों ने स्कूली बच्चों को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जीवन के बारे में बताना शुरू किया है। आज की नई पीढ़ी के लिए ये जानना जरूरी है कि देश किस तरीके से आज़ाद हुआ है। दोस्तों, पटना जिले में ग्रामीण इलाके शहरी इलाकों के मुकाबले अब भी कोरोना वैक्सीनेशन में पिछड़े हुए हैं। ग्रामीण इलाकों में वैक्सीनेशन को बढ़ावा देने के लिए अब डोर टू डोर वैक्सीन लगाने का अभियान शुरू किया जाएगा। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग से जिला वैक्सीनेशन कार्यालय को निर्देश दे दिया गया है। अब फाइनेंशियल गाइडलाइंस का इंतजार किया जा रहा है। इसके आने के बाद इसी महीने डोर टू डोर वैक्सीन लगाने का अभियान शुरू कर दिया जाएगा। इस अभियान के तहत वैक्सीन लगाने के लिए मोबाइल टीम गठित की जानी है। दोस्तों, आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय Bihar.